दोस्तों नमस्कार। कोरोना वायरस की वजह से कई लोगों की नौकरियां चली गई, जिसकी वजह से पहले चली आ रही आर्थिक परेशानी और भी बड़ी हो गई है। हालांकि अभी पैसे की भी किल्लत हो रही है, महंगाई बढ़ रही है, पेट्रोल इतना महंगा हो गया है, लेकिन लोगों की जिंदगियां अभी भी ठीक से पटरी पर नहीं आई हैं। साथ में बढ़ती महंगाई की वजह से लोगों के सपने भी टूटते नजर आ रहे हैं। ऐसे में आर्थिक परेशानियों का दौर जीवन में कई समस्याओं को निमंत्रण दे रहे हैं। शास्त्रों में आर्थिक परेशानी से मुक्ति के लिए कुछ मंत्र और स्तोत्र के जप के बारे में बताया गया है। इनसे ना सिर्फ धीरे धीरे आर्थिक परेशानियां खत्म होंगी, बल्कि कोष में भी वृद्धि होगी। अगर आप इन मंत्र और स्तोत्र को दिन में कई बार पढ़ते हैं और सात्विकता के साथ इस पाठ करते हैं तो महालक्ष्मी की कृपा आप पर बरसेगी और उनकी कृपा सदैव बनी रहेगी और धन संबंधित मामलों से छुटकारा मिलेगा। हम आपको बताते हैं कि इन स्तोत्र और मंत्र के बारे में। वैदिक ज्योतिष के अनुसार कुंडली में द्वितीय, अष्टम और एकादश भाव धन पैसे से संबंधित होता है। इन भाव को मजबूत बनाने से जीवन में सकारात्मकता आती है और रुपये पैसे से संबंधित समस्याओं का अंत होता है। इसलिए इस भाव को मजबूत बनाने के लिए गुरु के इस मंत्र का जप अवश्य करना चाहिए, जिससे आपको आर्थिक परेशानियां जो है वह दूर हो और लाभ मिले। देवानां च ऋषीणां च गुरुं कांचन सन्निभं बुद्धिभूतं त्रिलोकेशं ते नमामि बृहस्पतिम्। ओम ग्रां ग्रीं ग्रौं शः गुरुवे नमः, ह्रीं गुरुवे नमः, भ्रीं बृहस्पतये नमः। ज्योतिष शास्त्र में बताया गया है कि शुक्र भौतिक सुख सुविधाओं का कारक ग्रह है। शुक्र की कृपा से भव्य जीवन की प्राप्ति होती है और कभी किसी चीज की कमी नहीं रहती। इसलिए करियर को मजबूत बनाने और आर्थिक समस्याओं से निजात पाने के लिए, मुक्ति पाने के लिए शुक्र के इस शक्तिशाली मंत्र का अवश्य ही जप करना चाहिए, इसका पाठ करना चाहिए। हिम कुंद मृणालाभम दैत्यानां परमं गुरुं सर्वशास्त्र प्रवक्तारं भार्गवं प्रणमाम्यहम्। ओम द्रांग द्रिंग द्रौंशः शुक्राय नमः, ह्रीं शुक्राय नमः, शुं शुक्राय नमः।
ज्योतिष शास्त्र के अनुसार घर से दरिद्रता खत्म करने के लिए 8 प्रकार की दरिद्रता नाश होना बहुत जरूरी है और इसके लिए भगवान शिव का आशीर्वाद होना जरूरी है। इसलिए महादेव की विशेष कृपा के लिए, इनकी कृपा प्राप्ति के लिए और दरिद्रता का नाश करने के लिए लिंगाष्टक का पाठ करना बहुत जरूरी है। लिंगाष्टक का पाठ अत्यंत शुभ फलदायी माना गया है और व्यक्ति को यह संपन्न बनाता है। यह मंत्र आपको शुभ फलप्रद देगा। अष्टदलो परिवेष्टित लिंगम सर्वसमुद्भव कारण लिंगम अष्टदरिद्र विनाशित लिंगम तत्प्रणमामि सदा शिवलिंगम। महालक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए और विरोधियों से रक्षा के लिए कनकधारा स्तोत्र, महालक्ष्मी कवच और महालक्ष्मी अष्टकम तथा अष्टकम का पाठ अवश्य करना चाहिए। शास्त्रों में इनका पाठ बहुत शक्तिशाली बताया गया है और इनसे धन प्राप्ति के योग बनते हैं और धन संचय करने में सफलता मिलती है। इन चमत्कारिक पाठ से, इनकी आराधना से दीर्घायु प्राप्त होती है और मन को शांति मिलती है। मंत्र में ही देवी और देवताओं का वास है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अगर आप इन स्तोत्र का पाठ नहीं कर पाते हैं तो ऊपर दिए गए मंत्रों का ही हर रोज जप कर सकते हैं। साथ ही आप नारायण कवच का भी पाठ कर सकते हैं। ये मंत्र आपके घर में सुख, शांति और समृद्धि लाते हैं और जीवन के हर क्षेत्र में आपको कामयाबी दिलाते हैं। नारायण कवच खासकर भगवान विष्णु को समर्पित है और हर रोज इनके जप करने से जीवन में सकारात्मकता आती है और माता लक्ष्मी भी प्रसन्न होती हैं, साथ ही अपनी कृपा बरसाती हैं। आप सब यूं ही बने रहें। मिलते हैं अगले वीडियोस में, तब तक के लिए नमस्कार। जय माता दी, वंदे मातरम।